आज के इस वीडियो में आपको एक न्यू जॉब और वैकेंसी की अपडेट देने वाला हूं, जो कि अच्छी आपको जॉब वैकेंसी मैं लेकर के आया हूं। आज IREL Indian rare earth limited की तरफ से जूनियर इंजीनियर और असिस्टेंट इंजीनियर के पोस्ट पे परमानेंट वैकेंसी आई है। इसमें diploma, B Tech, I T I वाले अप्लाई कर पाएंगे। इसमें फ्रेशर्स एलिजिबल हैं, ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो के अंदर जरूर देखते रहिए। लाइक नहीं किया तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिनसे कि टेक्निकल फील्ड की जो भी सारी वैकेंसी आती है, अपडेट आती है, इस चैनल पर आपको मिलती रहती है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। IREL India limited, ये भारत सरकार का उपक्रम है, government of India undertaking, department of atomic energy, ये परमाणु ऊर्जा विभाग में के अंडर में आता है। इसमें अभी देख सकते हैं वैकेंसी सर्कुलर नोटिस, इसका advertisement number C O slash oblique H R M oblique zero nine two zero two two है। इसमें वैकेंसी जो अनाउंस की गई है ऑल इंडिया के कैंडिडेट के लिए वैकेंसी अनाउंस की गई है, आप लोग यहाँ पर पढ़ पाएंगे। IREL invites application through online mode from eligible, qualified, talented, energetic and dynamic Indian nationals for the following post on regular basic. Permanent job इसमें वैकेंसी निकली है अलग अलग प्रोजेक्ट ऑफिस यूनिट्स में, यहाँ पर आप लोग पढ़ सकते हैं। तो अगर आप लोग ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे। सबसे पहले मैं बता दूं कौन कौन इसके लिए एलिजिबल है, ताकि जो लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं है उनका टाइम वेस्ट ना हो। तो इसमें डिप्लोमा, बीटेक, आईटीआई तीनों वालों के लिए वैकेंसी है, फ्रेशर्स एलिजिबल है। और आपको इसमें जो ट्रेनिंग के पोस्ट वैकेंसी निकली है तो आपको पहले ट्रेनिंग दिया जाएगा, उसके बाद आपको परमानेंट जॉब इसमें मिल जाएगी। तो यहाँ पर डिटेल्स ऑफ पोस्ट की बात कर लेते हैं, तो आप लोग यहाँ पर पढ़ पाएंगे। इसमें जो प-, पहले नंबर जो पोस्ट है ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग फाइनेंस के पोस्ट पे है, जिसमें कि आपका इसमें सेवन टोटल पोस्ट वैकेंसी निकली है। दूसरे नंबर पोस्ट पे ग्रेजुएट ट्रेनी एचआर के पोस्ट पे है, जिसमें कि कंसोलिडेट मंथली आपको सैलरी जो है तैंतीस हज़ार सात सौ पचास रुपये पर मंथ आपको इसमें मिलने वाली है। ये सैलरी आपको जब तक आपका ट्रेनिंग पीरियड रहेगा उस दौरान आपको मिलेगी। जब आपका परमानेंट हो जाएगा, ट्रेनिंग पीरियड जब आपका ख़त्म हो जाएगा तो आपको पे स्केल के अनुसार से पच्चीस हज़ार से लेकर के अड़सठ हज़ार के पे स्केल के अनुसार आपको सैलरी मिलेगी। एज लिमिट है इसमें अपर एज लिमिट 26 ईयर्स इसमें रखा गया है। उसके बाद जो पोस्ट है आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे डिप्लोमा ट्रेनिंग के लिए इसमें पो-, इसमें टेक्निकल के पोस्ट पे वैकेंसी निकली है, जिसमें कि टोटल नंबर ऑफ जो पोस्ट है उन्नीस पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली है। ब्रांच जो है आपका यहाँ पर देख पाएंगे mining, chemical, mechanical, electrical, civil, electronics and instrumentation, ये सभी ब्रांच से अगर आप लोग डिप्लोमा कर रखे हैं, फ्रेशर्स हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और नीचे में जो पोस्ट है उसके बाद जूनियर सुपरवाइजर के पोस्ट पे है, पर्सनल सेक्रेटरी के पोस्ट पे है। और उसके बाद जो नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट है इसमें आपको ट्रेड्समैन जो आईटीआई वालों के लिए है, इसमें अलग-अलग ट्रेड आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे। इस ट्रेड में जो भी ट्रेड से आप बिलोंग करते हैं उस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि फीटर, इलेक्ट्रीशियन, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फी-, फीटर, इलेक्ट्रीशियन, इसमें आईटीआई वालों के लिए ये नीचे वाला दिया गया, जिसमें आपको ट्रेनिंग के दौरान इक्कीस हज़ार स्टिपेंड मिलेगी और परमानेंट जब हो जाएगी एक साल का बाद आपको बाईस हज़ार से लेकर के अट्ठासी हज़ार के बीच में परमानेंट से आपको पे स्केल के अनुसार सैलरी मिलेगी आईटीआई वालों के लिए।
अब बात करते हैं कि इसमें क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है। तो क्वालिफिकेशन आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे, जो भी कैंडिडेट ग्रेजुएट ट्रेनी के पोस्ट पे फाइनेंस वाले में अप्लाई कीजिएगा उसमें सीए आपका क्वालिफिकेशन होना चाहिए, इंटरमीडिएट और सीएमए इंटरमीडिएट या ग्रेजुएट इन कॉमर्स में आपका होना चाहिए। दूसरे नंबर में जो ग्रेजुएट ट्रेनी एचआर के पोस्ट पे है, इसमें ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन रखा गया है। तो अगर आप लोग बी बी टेक किए हैं तो भी अप्लाई कर पाएंगे, टेक्निकल नहीं है। इसमें मैंने आपको बी बी टेक बोल दिया था, लेकिन बी बी टेक टेक्निकल में नहीं है, ग्रेजुएट आपका होना चाहिए, किसी भी डिसिप्लिन में आप कर रखे हैं तो ये graduate trainee HR non technical post पे अप्लाई कर पाएंगे, जिसमें कि आपको ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। बी बी टेक भी ग्रेजुएशन होता है। और अगर आप लोग डिप्लोमा कर रखे हैं तो ये डिप्लोमा ट्रेनी सिविल वाले और इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, माइनिंग, केमिकल वाले इसमें अप्लाई कर पाएंगे। थ्री ईयर का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए और ए आई सी टी से अप्रूव्ड रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट या आपका यूनिवर्सिटी होना चाहिए, इसमें लिखा गया है। और आपके पास मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क होना चाहिए। जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं उनके पास सिक्सटी परसेंट आपका मार्क होना चाहिए। सॉरी, एस सी एस टी वालों के लिए फिफ्टी परसेंट मार्क होना चाहिए और बाकी के लिए सिक्सटी परसेंट आपका मार्क मिनिमम होना चाहिए, आपके पास ये होना चाहिए। उसके बाद दूसरे जो पोस्ट कोड था जूनियर सुपरवाइजर के लिए, इसमें क्वालिफिकेशन मास्टर डिग्री रखा गया है और एक्सपीरियंस वन ईयर इसमें रखा गया है। और जो डिप्लोमा बी जो डिप्लोमा या ग्रेजुएट वाला ऊपर मैंने बताया ट्रेनिंग के पोस्ट पे, उसमें फ्रेशर एलिजिबल है, अप्लाई कर पाएंगे, उसमें कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है। अब बात करते हैं इसमें आईटीआई वालों के लिए, जो इसमें नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट जो है वर्कमैन, इसमें आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ट्रेड्समैन ट्रेनी आईटीआई, इसमें आपका क्वालिफिकेशन टेंथ के बाद अगर आप लोग आईटीआई कर रखे हैं अलग अलग फील्ड में तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। इसमें आप यहाँ पर देख पाएंगे टू ईयर का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। उसके बाद tradesman trainee IT fitter electrician और इंस्ट्रूमेंटेशन के पोस्ट पे इसमें दिया गया है। और अटेंडेंट ऑपरेटर केमिकल प्लांट में, इसमें भी आपका टेंथ के बाद अगर आईटीआई कर रखे हैं तो अप्लाई कर पाएंगे, इसमें भी टू ईयर का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो एज रिलैक्सेशन आपको अलग अलग कैटेगरी में अलग अलग मिल जाएगा, यहाँ पर ईयर में देख सकते हैं, जिसमें कि एस सी एस टी के लिए फाइव ईयर का, ओबीसी के लिए थ्री ईयर का, पीडब्ल्यूडी जनरल के लिए टेन ईयर का, ओबीसी एनसीएल के लिए पीडब्ल्यूडी थर्टीन ईयर का। इसी तरीके से आप लोग यहाँ पर एज रिलैक्सेशन अगर आप आते हैं, अगर आपका एज लिमिट जो है क्रॉस कर गया है, ज़्यादा हो गया है, तो आप लोग एज रिलैक्सेशन लेकर के भी फॉर्म फिल कर सकते हैं। अपर एज लिमिट आपका कितना होना चाहिए तो यहाँ पर देख सकते हैं अलग अलग पोस्ट के अनुसार से अपर एज लिमिट यहाँ पर रखा गया है, जिसमें कि जिस भी पोस्ट आप एलिजिबल होंगे उस पोस्ट के सामने में देख लीजिएगा कि आपका अपर एज लिमिट इसमें कितना रखा गया है। अब बात करते हैं इसमें मोड ऑफ सिलेक्शन की, तो इसमें मोड ऑफ सिलेक्शन जो है आपका रिटन टेस्ट के आधार पर होने वाली है। रिटन टेस्ट में जैसा आप परफॉर्म करते हैं उसी के आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन होने वाली है। इसमें आपका जो एग्जाम्स है वो बाइलिंगुअल आएगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं question paper booklet for written test will be bilingual, that is both Hindi and English. इसमें आपका जो वैकेंसी है, सॉरी, इसमें जो आपका क्वेश्चन पेपर जो रहने वाला है इसमें वन ट्वेंटी मिनट का सीबीटी एग्जाम्स आपका कंडक्ट करवाया जाएगा। एक अच्छी बात है कि इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है, there will be no negative marking, तो आपका इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग देखने के लिए नहीं मिलेगा। इसमें किस तरह से क्वेश्चंस पूछा जाएगा तो आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे।
ग्रेजुएट ट्रेनिंग की बात करें तो इसमें सब्जेक्ट नॉलेज और प्लस पेपर वन आपका पचास मार्क का होगा सब्जेक्ट नॉलेज में और पेपर टू में आपका नॉन टेक्निकल रहेगा पचास क्वेश्चंस। उसी तरीके से ग्रेजुएट ट्रेनिंग एचआर में भी सेम है, जूनियर सुपरवाइजर में भी सेम है, पर्सनल सेक्रेटरी में भी सेम है। बात करते हैं डिप्लोमा ट्रेनिंग के लिए, तो डिप्लोमा ट्रेनिंग में यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे जो भी आपका पेपर वन है, पेपर वन में आपका subject knowledge would be consist of questions testing basic knowledge of general engineering. तो आपका हंड्रेड क्वेश्चंस आपका टेक्निकल पेपर रहेगा और फिफ्टी क्वेश्चंस आपका नॉन टेक्निकल पेपर रहेगा, जिसमें general knowledge, numerical ability, reasoning ability and general English से क्वेश्चंस रहेगा। डेढ़ सौ मार्क का आपका एग्जाम्स होगा, यहाँ पर देख सकते हैं डिप्लोमा वालों के लिए, और उसके पहले आपको हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम होगा जो ग्रेजुएट वालों के लिए। वहीं बात करें आईटीआई वालों के लिए, तो आईटीआई वालों के लिए पचास और पचास, पचास टेक्निकल, पचास non technical, total hundred questions का एग्जाम्स होगा। इसमें आपको मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपको अलग अलग टेस्ट में देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं मिनिमम मार्क्स पेपर वन में पच्चीस मार्क लाना होगा, पेपर टू में भी पच्चीस मार्क अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग कैटेगरी के अनुसार से इसमें रखा गया है। आपका रिटन एग्जामिनेशन का जो सेंटर है वो कहाँ पर होने वाली है, तो आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे। जो भी इसमें डिप्लोमा ट्रेनी, ग्रेजुएट ट्रेनी, ये सभी के लिए आपका जो एग्जामिनेशन सेंटर है मुंबई, पुणे, उसके बाद तिरुवनंतपुरम, कोची, भुवनेश्वर, कटक, यहाँ आपका रहने वाला है। और जो ट्रेड्समैन आईटीआई वालों के लिए जो एग्जामिनेशन सेंटर है यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर आप लोग पढ़ सकते हैं, जब आपका ट्रेनिंग खत्म हो जाएगा तो आपको रेगुलर जॉब मिल जाएगी, जो कि देख सकते हैं ग्रेजुएट ट्रेनिंग और डिप्लोमा ट्रेनिंग वालों के लिए यहाँ पर लिया गया है कि जब आपका कंप्लीट जो सक्सेसफुल कंप्लीशन ऑफ ट्रेनिंग, जब आपका ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगा तो आपको बेसिक पे, उसके बाद जो भी मिलता है salary, dear H R A, उसके बाद डियर एलोवेंस, इसमें सभी कुछ आपको सभी के साथ आपको परमानेंट जॉब मिल जाएगी जो डिप्लोमा ट्रेनिंग और ग्रेजुएट ट्रेनिंग वालों के लिए। उसके बाद ट्रेड्समैन ट्रेनिंग आईटीआई वालों के लिए भी सेम यहाँ पर रखा गया है। अब बात करते हैं इसमें एप्लीकेशन फ़ी की, तो एप्लीकेशन फ़ी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि है चार सौ बहत्तर रुपये का इसमें एप्लीकेशन फ़ी पे करने होंगे आपको। यहाँ पर अलग अलग कैटेगरी, अलग अलग पोस्ट का नाम दिया गया है, लगभग लगभग सभी पोस्ट के लिए इसमें दिया गया है, आप लोग यहाँ पर देख लीजिएगा। इसमें S C, S T, P W D category के कैंडिडेट और जो भी कैंडिडेट है वीमेन कैटेगरी से आते हैं, वीमेन कैंडिडेट को इसमें कोई भी एप्लीकेशन फ़ी पे करने की ज़रूरत नहीं है। ओनली मेल कैंडिडेट को इसमें एप्लीकेशन फ़ी पे करने होंगे और S C, S T, P W D, E S M से जो अलावे आते हैं वो लोग इसमें एप्लीकेशन फ़ी पे करने होंगे, जो कि है चार सौ बहत्तर रुपये का। उसके बाद इसमें आप बात करते हैं कैसे अप्लाई करना है, how to apply. तो अप्लाई करने के लिए आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको अप्लाई ऑनलाइन का लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। कट ऑफ डेट जो इसका है सात सात दो हज़ार बाईस रखा गया है। इस डेट तक अगर आप लोग क्वालिफाई कर लेते हो अपना एग्जाम तो आप लोग अप्लाई कर पाएंगे, एलिजिबल हैं। इस डेट के बाद आपको सर्टिफिकेट मिलता है या इस डेट के बाद अगर आप लोग पास आउट होते हैं तो आप लोग इसमें एलिजिबल नहीं है, अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसको अप्लाई करने के लिए इसके वेबसाइट पर आने के लिए मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट लिंक दे दूंगा ऑनलाइन अप्लाई का, तो यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो आप लोग यहाँ पर आ जाओगे अप्लाई करने के लिए। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट लिंक दूंगा। यहाँ पर आने के बाद आप लोग न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके पहले न्यू रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। न्यू रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप लोग लॉगिन करके इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यहाँ पर सभी कुछ डिटेल्स में देखने के लिए मिल जाएगा।
तो I hope आप इसको समझे होंगे। जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको बता दिया। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डॉट क्वेरी रह गया होगा तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो कैसा लगा जरूर से कमेंट में बता सकते हैं। अच्छा लगा हो तो जरूर से लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट करें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके भी रख लीजिएगा ताकि कोई भी अपडेट आप मिस नहीं करोगे।